House of the dragon और गेम ऑफ थ्रोन के बीच का ऑलमोस्ट 200 साल का टाइम है और हाउस ऑफ ड्रैगन सीरीज में आपको मल्टीपल ड्रैगन्स देखने को मिले होंगे, बट गेम ऑफ थ्रोन में जस्ट तीन ड्रैगन्स ही देखे। तो भाई इसका रीजन है कि the dance of the dragon event में बहुत सारे ड्रैगन्स मारे जाते हैं, क्योंकि house of the dragon book में टारगेरियंस हाउस की सिविल वार दिखाई गई है। तो जब ये एक दूसरे से लड़ते हैं तो ये अपने ड्रैगन्स का भी यूज करते हैं, फिर खुद भी मरते हैं और ड्रैगन्स भी मारे जाते हैं। सो आज हम इस वीडियो में एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे और कितने ड्रैगन्स मारे गए house of the dragon book में। वैसे house of the dragon book में मेन कैरेक्टर्स कैसे मारे गए इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, तो आप इस वीडियो के बाद देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दसवें नंबर पर है एरिक्स। ये पहला ड्रैगन था जो मारा गया था dance of the dragon event में, और सीरीज में भी दिखाया गया है कि कैसे aemond targaryen का ड्रैगन वेगार ने एरिक्स को और साथ ही इसके राइडर को खा लिया था और फिर उसके टुकड़े टुकड़े करके समंदर में फेंक दिए। वैसे एमंड बस उसे डराना चाहता था, मारना नहीं, बट वेगार को काफी गुस्सा आता है और वो उसको खा ही लेता है। तो कहा जाता है कि इस एक्सीडेंट में दो माओ ने अपने अपने बच्चे खोए। नाइन्थ नंबर पर है मिलीस द रेड क्वीन। ये एक फीमेल ड्रैगन है और ये सबसे तेज ड्रैगन भी है। इसकी पहली राइडर थी किंग वसीरिस वन और डेमन टारगेरियन की माँ एलिसा टारगेरियन। तो एलिसा पहले Balerion the black red dragon लेना चाहती थी, बट ड्रैगन कीपर ने मिलीस का सजेशन दिया क्योंकि वो बहुत ही तेज होती है। तो एलिसा ने मिलीस ड्रैगन की पांच या छह साल तक राइडिंग की और फिर जब एलिसा की डेथ हो गई उसके तीन साल बाद मिलीस को प्रिंसेस रनीस टारगेरियन ने क्लेम किया और फिर रनीस ही इसकी मरने तक मालिक रही। तो मिलीस की डेथ होती है बैटल एट रॉक्स रेस्ट में, जब रनीस का सामना होता है एमंड और उसके ड्रैगन वेगार और एगन टू के ड्रैगन सनफायर से। तो इन तीनों के बीच काफी अच्छी फाइट भी होती है। तो लास्ट में ये दोनों ड्रैगन्स साथ मिलकर अटैक करते हैं रेनिस और मिलीस ड्रैगन पर, जो कि वो झेल नहीं पाते और वो गिर जाते हैं जमीन पर और वो वहीं मर जाते हैं। आठवें नंबर पर है स्टॉर्म क्लाउड। ये एक यंग मेल ड्रैगन है। तो जैसा कि सिविल वार चल रही थी टारगेरियंस हाउस में, तो प्रिंसेस जैकेरिस वेलेरियन अपने हाफ ब्रदर एगन थ्री और वेसेरिस टू टारगेरियन को भेजता है पेंटोस शहर, जो एक फ्री सिटी होता है। एगन अपने साथ स्टॉर्म क्लाउड को भी लेके चलता है और फिर इनके ऊपर अटैक होता है और वहां से एगन और वसेरियस भाग जाते हैं। बट भागने में स्टॉर्म क्लाउड को बहुत सारे तीर लगते हैं जिससे वो जख्मी हो जाता है। बट ये स्टॉर्म क्लाउड कैसे भी करके एगन को ड्रैगन स्टोन ले आता है और वहीं पर स्टॉर्म क्लाउड मर जाता है। बहुत ही दुख होता है। और वसेरियस टू का क्या हुआ उस पर अलग वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि वो बच जाता है और वो काफी साल गायब रहता है। वेल, तो सातवें नंबर पर है वेरमेक्स। तो जैकेरिस वेलेरियन फर्स्ट टाइम में ही इसको अपना बना लिया था और वेरेमिक्स ने भी जैकेरिस को अपना मालिक बना लिया। Then Targaryen सिविल वार में जैकेरिस वेरेमिक्स का यूज करता है बैटल ऑफ द गॉलेट में। तो इनकी लड़ाई होती है ट्रियाकी से, जो फेमस है kingdom of the three daughters name से, और इनके पास समंदरी वारशिप होती है। और फिर जब ये बैटल होती है तो जैकेरिस वेरेमिक्स से इन पर हमला करता है। ऑलमोस्ट ये जीत ही जाते हैं, पर वेरेमिक्स को काफी तीर लगते हैं और वो लो पड़ जाता है और वो समंदर में गिर जाता है और वो वहीं मर जाता है। सिक्स नंबर पर है ड्रीम फायर। ये एक फीमेल ड्रैगन है और इस ड्रैगन की बहुत ही बड़ी हिस्ट्री है। कहा जाता है कि ये एगन वन टारगेरियन के टाइम में ही पैदा हुई थी, मतलब कि ऑलमोस्ट सौ साल की ये ड्रैगन है। और इसकी फर्स्ट मालकिन थी राहिना टारगेरियन। देन जब उसकी डेथ हुई तो फिर काफी सालों के बाद हेलेना टारगेरियन ड्रीम फायर की मालिक बन जाती है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को समझती हैं। फिर जब हेलेना के बेटे को मार दिया तो हेलेना ड्रीम फायर की राइडिंग करना छोड़ देती है। और फिर एक एक्सीडेंट होता है, storming of the dragon pit. ये एक्सीडेंट तो काफी बड़ा है और इसे बताने लगा तो स्टोरी स्पॉइल हो जाएगी, तो शॉर्ट में बताता हूँ कि लोगों का हुजूम जमा होता है। फिर वो ड्रैगन गेट को तोड़कर घुस जाते हैं। फिर ड्रैगन कीपर जितने भी होते हैं उन सबको मार देते हैं। और ड्रैगन पिट में चार ड्रैगन्स होते हैं और वो जाग जाते हैं, पर वो जंजीरों में बांधे होते हैं। चेरिकोस और मोर्गो बहुत ही यंग होते हैं और टायरैक्सिस जो इन दोनों से थोड़ा बहुत बड़ा होता है। और फोर्थ नंबर पर है ड्रीम फायर। तो ड्रीम फायर के अलावा तीनों ड्रैगन्स को वो लोग मार देते हैं क्योंकि वो बांधे होते हैं और वो खुद को छुड़ा नहीं पाते। और ड्रीम फायर चेन्स को तोड़कर लोगों को मारती है, बट इस पर तीर मार जाते हैं और एक तीर इसकी आंख में लगता है और वो अंधी हो जाती है। फिर बचने के लिए वो ऊपर की तरफ उड़ती है तो ड्रैगन पिट की छत टूट जाती है और वो उसके ऊपर गिर जाती है, जिसका वजन टन्स में था, तो वो उसमें दबकर मर जाती है। और कहा जाता है कि उसमें हजारों लोग मारे गए थे और साथ ही ये चार ड्रैगन्स भी। फाइव नंबर पर है सैरेक्स। ये एक फीमेल ड्रैगन है और रनेरा टारगेरियन सात साल की होती है तो इसको अपना बना लेती है। और फिर सैरेक्स भी काफी मानती है रेनेरा को। तो इसकी डेथ काफी अजीब होती है, जैसे कि मैंने storming of the dragon pit का एक्सीडेंट बताया जिसमें ड्रीम फायर और तीन और ड्रैगन्स मार जाते हैं, तो उनमें एक टायरेक्सिस नाम का ड्रैगन होता है, तो वो असल में जोफ्री का होता है। और फिर जोफ्री वलेरियन देखता है कि ड्रैगन पिट में ड्रैगन्स फंस गए हैं तो वो उनको बचाना चाहता है, क्योंकि जोफ्री वलेरियन कुछ करना चाहता था। तो उसके सामने ये सेरिक्स ड्रैगन होता है, फिर ये उस पर चढ़ जाता है। और सेरिक्स जो रेनेरा से ही वफादार होती है तो वो जोफ्री को 200 फीट से नीचे गिरा देती है, क्योंकि उसको लगता है कि कोई दुश्मन उस पर राइडिंग कर रहा है।
और फिर वो थोड़ा बहुत नीचे आती है तो इसको ड्रैगन को मारने वाले उस पर हमला करते हैं और फिर साइरेक्स उनसे लड़ते लड़ते मर जाती है। फोर्थ नंबर पर है मून डांसर। ये भी एक फीमेल ड्रैगन है और इसकी मालिक है बायला टारगेरियन। तो एक fall of dragon stone battle होती है एगन टू टारगेरियन और बेला के बीच। वैसे और भी होते हैं बट मेनली यही हैं। सो बेला अपने चैम्बर में होती है और उसको पता चल जाता है कि कोई घुसा है तो वो छुप कर जाती है अपने ड्रैगन के पास और बाहर निकल जाती है। बट इसका सामना होता है एगन टू से और ड्रैगन स्टोन के ऊपर हवा में इन दोनों की बहुत ही अच्छी फाइट होती है। सो सनफायर अपने फुल आग के साथ अटैक करता है और बेला क्रैश करती है मून डांसर के साथ और वहीं पर मून डांसर मार जाती है बट बेला जख्मी हो जाती है। थर्ड नंबर पर है सनफायर, एक गोल्डन मेल ड्रैगन है और इसका मालिक है किंग एगन टू टारगेरियन। तो जब एगन टू बेला टारगेरियन और उसके ड्रैगन मून डांसर से फाइट करता है तो एगन टू और उसका ड्रैगन बहुत ही जख्मी हो जाते हैं और उसके जख्म ठीक नहीं होते और दिन ब दिन इसकी हालत खराब हो जाती है और उस एक्सीडेंट के नौ दिन बाद सनफायर की डेथ हो जाती है। दूसरे नंबर पर है ये तीन ड्रैगन्स सी स्मोक, वीरमाइथोर, टिसारियन। तो एक बहुत ही बड़ी बैटल होती है the second battle of Templetown. तीनों ड्रैगन्स उसमें मारे जाते हैं जिसमें वीर माइथोर जो ऑलमोस्ट नब्बे साल का ड्रैगन होता है और टेसाइरोन एक ब्लू फीमेल ड्रैगन है जिसकी एज जस्ट दस साल होती है और सी स्मोक तीस साल का सिल्वर ग्रे ड्रैगन होता है। और अब ये कैसे मारे जाते हैं बताने लगा तो भाई आधा घंटा लग जाएगा, बट इस सेकंड बैटल ऑफ टेबलटोन में ये तीनों ड्रैगन्स मार जाते हैं और मैं इस पर एक अलग वीडियो भी बनाऊंगा। और पहले नंबर पर है वेगार और कैराक्सिस। तो सबसे पहले बात करते हैं वेगार ड्रैगन की। तो ये सबसे लार्जेस्ट ड्रैगन है, ये सत्तर साल की फीमेल ड्रैगन है। तो इसके काफी राइडर्स रह चुके हैं जैसे कि वसेनिया टारगेरियन, उसके बाद बायलोन टारगेरियन, then लाइना वालेरियन और लास्ट aemond targaryen. तो अब बात करें caraxes की तो वो एक मेल ड्रैगन है जिसका पहला राइडर था aemond targaryen. Then जब उसकी डेथ हुई तो फिर डेमन टारगेरियन ने क्लेम किया। तो caraxes को डेमन कंट्रोल कर लेता है क्योंकि ये थोड़ा सा वाइल्ड भी है और डेमन को सबसे बेस्ट राइडर माना जाता है ड्रैगन्स का। वेगार और caraxes की डेथ होती है battle above the God's Eye में जब डेमन और एमन का सामना होता है एक दूसरे से। तो ये दोनों किंग्स पायर टावर ऑफ हल के ऊपर फाइट करते हैं। तो वेगार ने अपने पंजे caraxes के छाती में गाड़ देती है और उसके एक बाजू को काट भी लेती है। तो उसी दौरान caraxes भी वेगार की गर्दन पर बाइट कर लेता है और फिर डेमन वेगार पर चढ़ जाता है। तो इन दोनों ड्रैगन्स का क्रैश होता है पानी में और caraxes तो बाहर आ जाता है बट वो बहुत ही जख्मी हो जाता है और इसका एक बाजू नहीं रहता। फिर ये रेंगते हुए हरिन हाल के दीवार के साथ मर जाता है और वेगार की बॉडी एक साल के बाद पानी से निकालते हैं और ऐसे ही इन दोनों की डेथ हो जाती है।
So the dance of the dragon event में टोटल 16 ड्रैगन्स मारे जाते हैं। तो दोस्तों बुक में सारे ड्रैगन्स ऐसे मारे गए हैं। अब देखते हैं कि ये सीरीज में कैसे दिखाते हैं, बट मुझे जहां लगता है कि ये सीरीज में भी एग्जैक्ट वही दिखाएंगे जो बुक में लिखा हो, क्योंकि इसके काफी ऐसे इवेंट हुए हैं जो बुक से एक्यूरेट लिए गए हैं। तो यही वजह है कि इस सीरीज को काफी पसंद किया जा रहा है। अब कितने ड्रैगन्स और रह जाते हैं या फिर जो गेम ऑफ थ्रोन में ड्रैगन्स देखे तो वो किस ड्रैगन के एग होते हैं, तो मैं उस पर भी एक अलग वीडियो बनाऊंगा। वैसे आप कमेंट्स करके बताएं कि आपको सबसे ज्यादा पावरफुल ड्रैगन कौन सा देखने को मिला है house of the dragon series में। वैसे मोस्ट पावरफुल ड्रैगन्स की लिस्ट पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा, तो वो वीडियो देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो अभी तक के लिए यही है, और अगर कोई प्रोनाउंसिएशन में मिस्टेक हो गई हो तो उसके लिए सॉरी।